Hello everyone, जय हिंद। Welcome to Jha Sir Academy for IAS. Guys, यहाँ पे आपको सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन कराई जाती है और हेल्प की जाती है कि आपको किस तरीके से प्रिपेयर करना है। यहाँ पे आपको आपकी प्रिपरेशन को एनहांस करने के लिए कुछ फ्री कंटेंट्स प्रोवाइड किए जाते हैं आपकी प्रिपरेशन के लिए। कहाँ पे आपको यूट्यूब प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। आप यूट्यूब पे जब जाएंगे तो आपको वहाँ पे वेरियस प्लेलिस्ट अवेलेबल होंगी, जहाँ पे आपको जो डेली करंट अफेयर्स के लेक्चर्स अपलोड किए जाते हैं आपको उनकी प्रॉपर तरीके से प्लेलिस्ट अवेलेबल होगी। उसी के साथ साथ आपको मंथली प्लेलिस्ट भी मिलेगी करंट अफेयर्स की और ईयरली प्लेलिस्ट भी मिलेगी। और साथ ही जो करंट अफेयर्स डेली बेसिस पे आप लोगों को प्रोवाइड किए जाते हैं उन्हीं की फ्री ऑफ कॉस्ट आपको पीडीएफ्स भी दी जाती है हमारे टेलीग्राम चैनल पे। सो गाइज, अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको लिंक प्रोवाइडेड होगा जहाँ से आप हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ से आप हमारी सारी पीडीएफ्स का एक्सेस ले सकते हैं। और उसी के साथ साथ गाइज, आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया है मेंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस का। आपको, आपके लिए डेली बेसिस पर एनालिसिस किया जाता है और उसकी आप लोगों को प्लेलिस्ट प्रोवाइडेड है हमारे यूट्यूब चैनल पे ही, अलग-अलग पेपर में प्रोवाइडेड है आप लोगों के कन्वीनियंस के लिए G S one, G S two, G S three and G S four की। उसी के साथ साथ आप लोगों के लिए जी एस के अलग-अलग सब्जेक्ट्स की भी प्लेलिस्ट अवेलेबल है। इकोनॉमिक्स है जैसे सी सैट की आप लोगों के पास प्लेलिस्ट होगी और हिस्ट्री की भी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी जो कि बिल्कुल फ्री होगी, वो आपको यूट्यूब पे ही अवेलेबल होगी। और इन्हीं प्लेलिस्ट में साथ ही साथ नए-नए कंटेंट्स भी रेगुलर बेसिस पे ऐड ऑन किए जाएंगे, जिसके लिए आप लोगों को झा सर अकेडमी को रेगुलरली फॉलो करना है और अपनी प्रिपरेशन को एनहांस करना है, राइट। और उसी के साथ साथ गाइज कुछ पेड कोर्सेज भी हैं जो आप लोगों के लिए लाए गए हैं Jha Sir Academy for IAS के द्वारा, जो जिन पेड कोर्सेज को झा सर खुद पर्सनली मेंटोर करते हैं, खुद उसको रिलेट करते हैं। जैसे कि जीएस का प्री प्लस मेंस बैच है गाइस, बिल्कुल जीरो से तैयारी करवाई जा रही है, झा सर खुद तैयारी करवाते हैं, पर्सनल गाइडेंस आपको दी जाती है, प्रॉपर तरीके से आपको अटेंशन प्रोवाइड की जाती है और बिल्कुल बेसिक से आपको तैयारी करवाई जा रही है आपकी प्रिपरेशन को एनहांस करने के लिए, राइट। तो आप इन कोर्सेज को भी ज़रूर ज्वाइन कीजिए। जैसे कि एक मेंस का भी आंसर राइटिंग का टेस्ट सीरीज बैच चल रहा है और प्रीलिम्स का भी टेस्ट सीरीज कोर्स चल रहा है गाइज, जो आपको हमारी ऐप पे टेस्ट सीरीज प्रोवाइड की जाएंगी। टेन थाउजेंड क्वेश्चंस की आपको प्रैक्टिस कराई जाएगी। वो टेन थाउजेंड क्वेश्चंस आपको कहाँ पे अवेलेबल होंगे? Jha Sir Academy for IAS की वेबसाइट पे भी अवेलेबल हैं और हमारा एक ऐप भी है Jha Sir Academy for IAS, आप अगर डालेंगे तो प्ले स्टोर से आपको वो ऐप मिल जाएगी, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे आपको प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज़ का एक्सेस भी मिल जाएगा और उसी के साथ साथ इतनी बेहतरीन ऐप है कि आपको वहाँ पे स्टडी टूल्स भी अवेलेबल हैं कि आपकी जो स्टडी है आप उसको ट्रैक कर सकते हैं कि आप कितना टाइम इफेक्टिवली स्टडी कर रहे हैं। तो इस ऐप को गाइस ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा और डाउनलोड कीजिएगा और वेबसाइट भी अवेलेबल है उस वेबसाइट पे भी आप जाके सब कुछ एक्सेस कर सकते हैं जो कि ऐप पे अवेलेबल है, right. So guys, Jha Sir Academy को रेगुलरली फॉलो करते रहिएगा। हेलो एवरीवन, जय हिंद। Welcome to Jha Sir Academy for IAS. Guys, हम कर रहे हैं geography की NCERT क्लास टेंथ, और क्लास टेंथ की NCERT के हम दो चैप्टर्स फिनिश कर चुके हैं, chapter one and chapter two. Now today we will start with chapter three, water resources, जल संसाधन। लास्ट चैप्टर में हमने forest and wild life resources देखे थे, वन और वन्य जीव संसाधनों के बारे में हमने पढ़ा था। अब हम पढ़ेंगे वाटर रिसोर्सेज, जल संसाधन। ठीक है, ये भी बहुत बेसिक टॉपिक है, बेसिक सी चीज़ है, हम जानते हैं हर चीज़ के बारे में, हम जानते हैं, हमें एक ओवरव्यू लेना है। टेंथ की NCERT इजी लग रही होगी क्योंकि ज़्यादा चीज़ टेक्निकलिटीज़ नहीं है, सारी बेसिक चीज़ें हैं जो चीज़ें हम ऑलरेडी जानते हैं, बस एक उनका ओवरव्यू लेना ज़रूरी है, या फिर कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जो मेंस के लिए हम वहाँ पे मेंशन कर सकते हैं, वो हमें यहाँ से मिल जाएंगे। ठीक है, तो let's start with the chapter three, water resources. You already know that three-fourths of the earth's surface is covered with water, but only a small proportion of it accounts for fresh water that can be put to use. Normal सी चीज़ें हम जानते हैं कि सेवेंटी परसेंट हमें देखने को मिलती है, किसमें कवर्ड है, seventy to seventy five percent water से कवर्ड है, ठीक है, हमारी अर्थ। लेकिन फिर भी हम क्या बात करते हैं, water water everywhere, not a single drop to drink. ठीक है, वाटर क्राइसिस है, हम सेव वाटर की बात करें, वो क्यों कर रहे हैं? क्योंकि अब क्या चीज़ है, इतना सारा पानी होने के बाद भी हमें पीने को नहीं मिल रहा। क्यों नहीं मिल रहा? क्योंकि इतना सारा पानी होने के बावजूद जो फ्रेश वाटर है, जो हमारे यूज़ के लिए आ, है फ्रेश वाटर, वो बहुत ही ज़्यादा कम है, बहुत स्मॉल प्रोपोर्शन में है, और जो है उसको भी हम बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। ठीक है, तो इसीलिए आज वो भी हमें क्राइसिस देखने को मिल रहा है इस रीज़न की वजह से। This fresh water is mainly obtained from surface runoff and groundwater that is continually being renewed and recharged through the hydrological cycle. अभी जो फ्रेश वाटर हमें मिलता है, या तो जो सरफेस रन ऑफ होता है उससे हमें मिलता है, ठीक है, मतलब सतही प्रवाह से, और दूसरा ग्राउंड वाटर जो हमें देखने को मिलता है, जो हम एक्सट्रैक्ट करते हैं। अब वो जो एक्सट्रैक्ट हम कर रहे हैं, अब ये लोग यहाँ पे पानी कहाँ से आता है कि जो हाइड्रोलॉजिकल साइकिल, जैसे जो बारिश आती है तो बारिश का जो पानी है उससे ये वापस से रिन्यू होता जाता है, ठीक है, रिचार्ज होता जाता है ये वापस से, तो उससे हमें क्या होता है, ये फ्रेश वाटर हमें मिल जाता है, चाहे कम क्वांटिटी में है लेकिन फिर भी हमें मिल जाता है। बट सिंस टुडे जो आज चाहे अर्बनाइजेशन है, इंडस्ट्रियलाइजेशन या पॉपुलेशन एक्सप्लोजन है, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट हो रही है और बहुत ज़्यादा ओवर एक्सप्लॉयटेशन भी हो रहा है बिकॉज ऑफ वेस्टेज ऑल्सो। सिर्फ ये नहीं है कि सिर्फ यूज़ के पर्पज से ही ले रहे हैं, वेस्टेज भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो ये जो एक्सप्लॉयटेशन हम ज़्यादा एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, हम इतना ज़्यादा एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं जितना कि ये हाइड्रोलॉजिकल साइकिल से जो बारिश आती है उससे क्या हो रहा है कि ये रिचार्ज उतने लेवल पे रिचार्ज नहीं हो रहा जितने लेवल पे हम एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं। All water moves within the hydrological cycle, ensuring that water is a renewable resource. अब ये जो पानी जो पूरी हाइड्रोलॉजिकल साइकिल में मूव करता है वो इंश्योर करता है कि वाटर एक रिन्यूएबल रिसोर्स है, मतलब कि वो ख़त्म नहीं होगा, वो रिचार्ज हो जाता है, रिप्लेनिश हो जाता है। You might wonder that if three fourth of the world is covered with water and water is a renewable resource, and then how is is that is it that countries and regions around the globe suffer from water scarcity? तो वही जो हमने बात की कि अब इतना सारा पानी है फिर भी हमें ऑल ओवर द वर्ल्ड हमें क्या देखने को मिल रहा है कि हर कंट्री में मैक्सिमम में क्या बात हो रही है कि भाई वाटर स्कारसिटी हो रही है, हर ये इस एरिया में इस रीजन में वाटर स्कारसिटी है, जैसे हरियाणा है, पंजाब है, यहाँ पे हमें वाटर स्कारसिटी ज़्यादा देखने को मिल रही है, ठीक है, पर्टिकुलर रीजन रीजन में या कंट्रीज़ में। तो ये क्यों है? क्योंकि पानी अवेलेबल भी कम है फ्रेश वाटर में, और जो अवेलेबल है जैसे रिन्यूएबल तो है लेकिन जितना वो रिन्यू होता है उससे ज़्यादा लेवल पे हम उसको एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं, दैट इज़ वाई वो वाटर स्कारसिटी की प्रॉब्लम हमें देखने को मिल रही है। Why is it predicted that by twenty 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 five nearly two billion people will live in absolute water scarcity? क्योंकि आज जो रेट चल रहा है, अभी क्यों बोला जा रहा है 2025 तक प्रिडिक्ट किया जा रहा है, क्योंकि आज जो रेट चल रहा है एक्सप्लॉयटेशन का, वाटर एक्सट्रैक्ट करने का जितना ज़्यादा यूसेज हो रहा है, उसके हिसाब से क्या एक प्रिडिक्ट किया जा रहा है कि अगर ऐसे ही चलता रहा तो 2025 तक 2 बिलियन पीपल नियर अबाउट ऐसे होंगे जो कि बिल्कुल ही वाटर स्कारसिटी में रहेंगे, मतलब उनके पास पानी नहीं रहेगा। तो अब ये वाटर स्कारसिटी क्या है और मतलब किन रीजंस की वजह से हो रही है वाटर स्कारसिटी और नीड क्या है, need for water conservation and management. वही चीज़ कि वाटर स्कारसिटी क्या है पहली चीज़ तो मतलब उसके रीजंस क्या है, हमें इसमें क्या चीज़ें उठानी है, रीजंस और उन रीजंस का सोल्यूशन क्या है, मतलब उसको हम फिर कंजर्व वाटर को किस तरीके से कर सकते हैं ताकि ये स्कारसिटी ख़त्म हो जाए, कम हो जाए, बेसिक सी। तो अब हम यहाँ से पॉइंट्स उठाएंगे। Given the abundance and renewability of water, it is difficult to imagine that we may suffer from water scarcity. कि अब इतना ज़्यादा पानी है और इत, मतलब रिन्यूएबल है, उसके बावजूद भी हमें स्कारसिटी देखने को मिल रही है।
The moment we speak of water shortages we immediately associated with regions having low rainfall और those that are drought prone. अब जब हम वाटर शॉर्टेजेस की बात करते हैं कि पानी की कमी है, तो हम पहली चीज़ क्या सोचते हैं कि ये जो रिन्यूएबल है वो रिन्यूएबल कहाँ पे होगा, जहाँ पे हमने क्या बात की, हाइड्रोलॉजिकल साइकिल। हाइड्रोलॉजिकल साइकिल का क्या मतलब है कि वहाँ पे बारिश आ रही है तो बारिश की वजह से वो वापस से पानी क्या हो रहा है, रिचार्ज हो जा रहा है ग्राउंड वाटर या सरफेस। अब वो रिचार्ज हो रहा है तो जहाँ पे बारिश ही नहीं आ रही तो सबसे पहले हम किससे एसोसिएट करेंगे वाटर स्कार्सिटी का, या पानी की कमी हो रही है जगहों पे, कि जहाँ पे बारिश कम आती होगी भाई वहाँ पे कमी होती होगी, जहाँ पे सूखा पड़ता होगा वहाँ पे कमी होती होगी, क्योंकि वहाँ पे बारिश नहीं आ रही, सूखा पड़ रहा है, तो क्या हो रहा है कि वो जो ग्राउंड वाटर है वो रिचार्ज ही नहीं हो पा रहा, रिफिल ही नहीं हो पा रहा, उसकी वजह से तो हमें कमी देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले तो उससे एसोसिएट किया जाता है। We instantaneous instantaneously visualize the deserts of Rajasthan and women balancing many matkas, earthen pots used for collecting and storing water and traveling long distances to get water. तो अब ये लो रेनफॉल का ध्यान में आते ही, माइंड में आते ही, तो हम क्या सोचते हैं, हम राजस्थान के बारे में सोचने लग जाते हैं और हमारे माइंड में एक वो, अ, कहते हैं ना विजुअलाइजेशन, हम क्या पिक्चर विजुअलाइज करते हैं कि राजस्थान के वो, अ, क्या कहते हैं डेजर्ट है, ठीक है, रेत ही रेत है, वहाँ पे मही-, अ, विमेन जा रही हैं, वो अपने साइड में मटका रख के, जो अर्दन पोट्स होते हैं मटका रख के वो लेके जा रही हैं, भर के लेके आ रही हैं, और लेके आके वो क्या करते हैं, लॉन्ग डिस्टेंसेस वो चल के जाती हैं, पानी लेके आती हैं और वो उसको स्टोर करती हैं फिर। True, the availability of water resources varies over space and time, mainly due to the variations in seasonal and annual precipitation. तो ये बात तो ठीक है कि अब ये जो वाटर रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी है वो इस चीज़ के ऊपर डिपेंड करती है कि वो कहाँ पे, अ, मतलब किस टाइम पे है, कितना है, कि भाई सीजनल वेरिएशन है कि सीज़न के हिसाब से भाई बारिश होती है, पूरा साल तो नहीं होती, सीजनल वेरिएशन जब बारिश नहीं आती तो उस टाइम पे प्रॉब्लम होगी, या फिर जो, अ, बारिश आ रही है तो कितनी ज़्यादा बारिश आ रही है, किस रीजन में कितनी बारिश आ रही है, कितनी कम आ रही है, तो उस पर डिपेंड करता है। ये बात बिल्कुल ठीक है। But water scarcity in most cases is caused by over exploitation, excessive use and unequal access to water among different social groups. लेकिन अभी स्कार्सिटी हमें ज़्यादा क्यों देखने को मिल रही है काफ़ी सारे रीजन्स पे, जैसे कि अभी हम, मैंने एग्जांपल में बताया, अ, हरियाणा, ठीक है। अब हरियाणा में हमें वाटर स्कार्सिटी में आ गया हरियाणा, वो क्यों आ रहा है वाटर स्कार्सिटी में? सीजनल वेरिएशन या हम प्रेसिपिटेशन पे बात करें तो बारिश भी ठीक होती है यहाँ पे, ऐसी तो कोई बात नहीं है, बारिश भी ठीक है, लेकिन फिर भी वाटर स्कार्सिटी क्यों है? क्योंकि पानी का ओवर एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, ज़्यादा पानी यूज़ किया जा रहा है। जैसे कि एग्रीकल्चर में काफ़ी ज़्यादा पानी यूज़ हो रहा है इरिगेशन पर्पजेज़ के लिए, तो उसकी वजह से हो रहा है ये कि हम बहुत ही ज़्यादा पानी को यूज़ कर रहे हैं और अनइक्वल एक्सेस है कि वही रिच पुअर वाला डिवाइड अगर हम बात करें तो कि किसी के पास बहुत ज़्यादा है, हैव्स एंड हैव नॉट्स, किसी कोई बहुत ज़्यादा एक्सट्रैक्ट कर पा रहा है, कोई किसी के पास कम अवेलेबिलिटी है, तो उसकी वजह से भी वाटर स्कार्सिटी हमें काफ़ी रीजन्स पे देखने को मिलती है, जहाँ पे ये सीजनल वेरिएशन से एनुअल प्रेसिपिटेशन की वजह से प्रॉब्लम नहीं आती, बट उनकी जो ह्यूमन एक्टिविटीज़ है उसकी वजह से प्रॉब्लम्स आती हैं। Where is then water scarcity likely to occur? You have, uh, as you have read in the hydrological cycle, fresh water can be obtained directly from precipitation, surface runoff and ground water. अब ये तो हमने हाइड्रोलॉजिकल साइकिल में देखा था कि फ्रेश वाटर हमें जैसे सरफेस रन ऑफ या ग्राउंड वाटर से या फिर बारिश आती तो हम उसी को इकट्ठा कर लेते हैं, ठीक है, प्रेसिपिटेशन से, बारिश से भी हमें फ्रेश वाटर मिल जाता है। तो वाटर स्कार्सिटी एक्चुअल में कहाँ पे होगी, कौन सी जगह पे होगी, किस तरीके से होगी? Is it possible that an area or region may have ample water resources but is still facing water scarcity? कि क्या ऐसा पॉसिबल है, ऐसी पॉसिबिलिटी हम कह सकते हैं कि एक ऐसी जगह है, एक ऐसा प्लेस है जहाँ पे वाटर रिसोर्सेज तो बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है, संसाधन तो बहुत हैं, लेकिन फिर भी पानी की कमी है। बिल्कुल हो सकता है ऐसा कि संसाधन तो बहुत हैं, लेकिन भाई वही बात है ह्यूमन एक्टिविटीज़ कि एक्सेसिव यूज़ कर लिया, ओवर एक्सप्लॉइट कर दिया उस चीज़ को, ठीक है, या फिर उसी के साथ साथ क्या भी हो सकता है, जैसे कि अगर हम बात करें इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स होते हैं या फिर अगर हम सीवरेज की बात करें तो उससे क्या हो रहा है कि जो वाटर है वो पल्यूट हो गया है, तो इसकी वजह से भी हमें वाटर स्कार्सिटी देखने को मिल सकती है ऐसे रीजन्स में जहाँ पे हमें अच्छे खासे वाटर रिसोर्सेज, जल के संसाधन हैं, लेकिन फिर भी वहाँ पे हमें कमी देखने को मिलेगी, मिल सकती है। Many of our cities are such examples. हमारे हमारे यहाँ के काफ़ी ऐसे शहर हैं जो इसका एग्जाम्पल हम दे सकते हैं, कोट कर सकते हैं। दस, water scarcity may be an outcome of large and growing population. वही चीज़ कि एक्सेसिव यूज़ या ओवर एक्सप्लॉयटेशन क्यों हो रहा है, क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन की वजह से अब जितनी पॉपुलेशन है उतना ज़्यादा उनको क्या चाहिए भाई, पीने के लिए पानी चाहिए, नहाने के लिए चाहिए, अपने घर में खाना बनाने के लिए, पकाने के लिए, धोने के लिए, हर चीज़ के लिए पानी चाहिए। और दूसरा, अब पॉपुलेशन ज़्यादा हो रही है तो उनको क्या चाहिए, खाना भी तो ज़्यादा चाहिए। अब खाना ज़्यादा चाहिए तो एग्रीकल्चर ज़्यादा होगा, एग्रीकल्चर ज़्यादा होगा, ज़्यादा क्रॉप्स ग्रो करें, ग्रो की जाएंगी, तो क्या होगा, उनकी इरिगेशन के लिए भी ज़्यादा पानी की अवेलेबिलिटी होनी चाहिए।
तो एक तो ये रीज़न है जिसकी वजह से कि पानी की स्कार्सिटी हमें देखने को मिल रही है। And consequent greater demands for water and unequal access to it. वही चीज़ है कि भाई जैसे पॉपुलेशन बढ़ रही है तो जैसे हमने बात की कि चाहे हाउस होल्ड पर्सनल यूजेस से है चाहे एग्रीकल्चर में, वो क्या है, यूजेस बढ़ते जा रहे हैं। A large population requires more water not only for domestic use but also to produce more food. कि अपने सिर्फ डोमेस्टिक यूज़ के लिए नहीं, ज़्यादा फूड को प्रोड्यूस करने के लिए, मतलब कि एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ के लिए भी ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है। Hence to facilitate higher food grain production, water resources are being over exploited to expand irrigated areas for dry season agriculture. अब पॉपुलेशन ज़्यादा हो गई, उनको खाने की ज़्यादा ज़रूरत है, भाई ज़्यादा खाने की रिक्वायरमेंट होगी सबका पेट भरने के लिए, तो एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ एक्सपैंड होंगी तो पानी की अवेलेबिलिटी ज़्यादा होनी चाहिए, मतलब इरिगेशन ज़्यादा होगा। अब क्या है कि रेनफॉल या प्रेसिपिटेशन का पैटर्न कुछ इस तरीके का है कि पूरे साल तो बारिश नहीं होती हर टाइम पे, एक सीज़न होता है, सीजनल होता है। तो अब जब सीज़न नहीं है बारिश का, लेकिन हमें पानी की ज़रूरत है क्रॉप्स को फेड करने के लिए, क्रॉप्स को वाटर देने के लिए, उस टाइम पे क्या हो रहा है कि क्योंकि बहुत ज़्यादा फूड जो क्रॉप्स है वो लगाई जा रही है, एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा किया जा रहा है क्योंकि ज़्यादा फूड की रिक्वायरमेंट है, तो क्या किया जाएगा उस टाइम पे, ग्राउंड वाटर से पानी एक्सट्रैक्ट किया जाएगा, और क्योंकि एग्रीकल्चर ज़्यादा हो रहा है तो ज़्यादा पानी एक्सट्रैक्ट होगा, और वो ड्राई सीज़न है, ठीक है, तो उस टाइम पे क्या है, ज़्यादा पानी एक्सट्रैक्ट होने का क्या मतलब है, एक पानी का ज़्यादा यूज़ हो रहा है, एक्सप्लॉयटेशन ज़्यादा हो रहा है, ओवर एक्सप्लॉयटेशन किया जा रहा है। Irrigated agriculture is the largest consumer of water. कि अगर हम पानी का सबसे ज़्यादा बड़ा कंज्यूमर कौन है, कहाँ पे मतलब पानी सबसे ज़्यादा कंज्यूम किया जाता है, यूसेज होता है पानी का, तो वो है इरिगेशन में। इरिगेशन में ही सबसे ज़्यादा पानी कंज्यूम किया जाता है। Now it is in it is needed to revolutionise the agriculture through developing drought resistant crops and dry farming techniques. अब ये जो इरिगेटेड एग्रीकल्चर वाला पॉइंट है, largest consumer, this is a point to be highlighted, ये पॉइंट मेंस में यूज़ करने वाला है, ठीक है। अब क्योंकि इरिगेशन जो है लार्जेस्ट कंज्यूमर है, मतलब कि एग्रीकल्चर में यूज़ हो रहा है सबसे ज़्यादा, तो एग्रीकल्चर को ही हमें क्या करना है, इसी में हमें रिवोल्यूशन लेके आना है, हमें इसी में चेंजेस लेके आने हैं, ट्रांसफॉर्मेशन लेके आना है कि हमें कुछ ऐसी क्रॉप्स बनानी है जो ड्रॉट रेजिस्टेंट हो, कि अगर उन क्रॉप्स को पानी ना दिया जाए तब भी वो ख़राब ना हो, उसमें भी वो सर्वाइव कर पाएँ, ठीक है, या ड्राई फार्मिंग टेक्निक्स। तो इस तरीके की हमें क्रॉपिंग, क्रॉप्स, अ, लेके आनी है, इस तरीके की टेक्निक्स डेवलप करनी है ताकि हमें उसमें ज़्यादा पानी की ज़रूरत ना हो और ज़्यादा हमारा एक्सप्लॉयटेशन ना हो वाटर का। You may have seen in many television advertisements that most farmers have their own wells and tube wells in their farms for irrigation to increase their produce. But have you ever wondered what, uh, this could result in? That it may lead to falling groundwater levels, adversely affecting water availability and food security of the people. अब जैसे कि एडवर्टीजमेंट्स आती हैं कुछ हम, अ, देखते हैं, तो उन एडवर्टीजमेंट्स में भी मेनली, अ, क्या दिखाया जाता है कि जो फार्मर्स हैं उनके अपने खुद के कुएँ हैं, अपने खुद के ट्यूबवेल्स हैं, जिससे कि वो, अ, अपने जो क्रॉप्स हैं उनको पानी देते हैं, ठीक है। तो अब इसका इम्पैक्ट क्या होगा, वो अगर खुद ही पानी दे रहे हैं तो जो उनका कुआँ है, जो ट्यूबवेल्स हैं, उसमें भी तो पानी कहाँ से आ रहा है, ग्राउंड वाटर से ही तो एक्सट्रैक्ट हो रहा है भाई पानी। तो जब ग्राउंड वाटर से अब उनका खुद अपना अपना भी है तो क्या हो गया, एक्सट्रैक्ट तो सबका ग्राउंड वाटर से ही हो रहा है। तो उससे बेसिकली रिजल्ट क्या आ रहा है, इम्पैक्ट किस पे पड़ रहा है, ग्राउंड वाटर कम हो रहा है। अब वो इतने लेवल पे वो रिचार्ज नहीं हो पा रहा हाइड्रोलॉजिकल साइकिल से, जितना ज़्यादा वो निकल रहा है, एक्सट्रैक्ट हो रहा है, तो उससे क्या होगी, वाटर स्कार्सिटी की प्रॉब्लम ज़्यादा हो जाएगी। मतलब कि जो पानी अवेलेबल है वो कम होता चला जाएगा और कम होता चला जाएगा तो क्या होगी, वाटर स्कार्सिटी हमें देखने को मिलेगी। और अगर पानी नहीं मिलेगा तो आगे की जो, अ, लोगों को फीड करने के लिए या फूड सिक्योरिटी को मेंटेन रखने के लिए जो पानी की ज़रूरत पड़ेगी एग्रीकल्चर के लिए, क्रॉप्स ग्रो करने के लिए, वो पानी भी नहीं मिल पाएगा, तो फूड सिक्योरिटी भी खतरे में आ जाएगी। तो ये इम्पैक्ट है उसका। बेशक से अब ये बे-, बेनिफिट में भी दिखाया जाए, पॉजिटिविटी में भी, कि, अ, आज फार्मर्स के पास, अ, अपने खुद के ट्यूबवेल्स हैं, अरे बट पानी तो एक ही जगह से आ रहा है, ग्राउंड वाटर से ही आ रहा है, ठीक है। Post independent India witnessed intensive industrialization and urbanization, creating vast opportunities for us. अब ये फिर वही पॉइंट आ गया जो मेन है, इंडस्ट्रियलाइजेशन, ठीक है, कि इंडस्ट्री सेटअप हो रही हैं, इंडस्ट्री सेटअप हो रही हैं, तो क्या हो रहा है, उनको भी पानी की ज़रूरत है भाई काम करने के लिए, हर चीज़ के लिए, तो वहाँ पे भी पानी का यूज़ बढ़ रहा है, तो ओवर एक्सप्लॉयटेशन हमें देखने को मिलेगा। अब पोस्ट इंडिपेंडेंट इंडिया में इंडिपेंडेंस के बाद क्या चीज़ देखी कि भाई इंडस्ट्रियलाइजेशन और अर्बनाइजेशन बढ़ता चला गया, शहरीकरण और उद्यो-, औद्योगिकरण बढ़ता चला गया। उससे क्या हुई, हमें काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज़ तो मिली, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ी। Today large industrial houses are as commonplace as the industrial units of many M N Cs, multinational corporations. ठीक है, एक कॉमन, अ, प्लेस है, मतलब काफ़ी इंडस्ट्रियल यूनिट्स का, काफ़ी हमें ज़्यादा इंडस्ट्रियल हाउसेस देखने को मिल रहे हैं। अब एम्प्लॉयमेंट तो हमें मिल रही है उससे, लेकिन वाटर अवेलेबिलिटी का क्या, या फिर उन फॉरेस्ट का क्या जो आ, काटे गए हैं, जो हमने लास्ट चैप्टर में भी रीड किया था इस चीज़ को ही, कि फॉरेस्ट रिसोर्सेज या लैंड डिग्रेडेशन क्यों हो रहा है, क्योंकि फॉरेस्ट कट हो रहे हैं, वो लैंड ख़राब हो रही है, लैंड ले ली जा रही है, डिफॉरेस्टेशन हो रहा है। सिमिलरली अब ये जो इंडस्ट्रियलाइजेशन और उससे वाटर पे भी तो फ़र्क पड़ रहा है, जल संसाधन भी तो कम होते जा रहे हैं ना। फिर the ever increasing number of industries has made matters worse by exerting pressure on existing fresh water resources. अब उससे क्या हुआ, प्रेशर बढ़ गया इन फ्रेश वाटर रिसोर्सेज से, क्योंकि जितनी ज़्यादा इंडस्ट्रीज बढ़ रही है उनको काम करने के लिए पानी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा चाहिए, तो जितनी इंडस्ट्रीज बढ़ेगी उतनी पानी की रिक्वायरमेंट बढ़ेगी, तो उतनी पानी की रिक्वायरमेंट बढ़ेगी तो उतना ही ज़्यादा इन रिसोर्सेज के ऊपर प्रेशर पड़ेगा। Industries apart from being heavy users of water also require power to run them. अब ये इंडस्ट्रीज़ को बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी की ज़रूरत तो पड़ती है, लेकिन उसी के साथ साथ उनको उन पावर की भी ज़रूरत पड़ती है, इलेक्ट्रिसिटी की भी ज़रूरत पड़ती है भाई, तभी तो वो इंडस्ट्रीज चलेंगी, उनमें जो मशीन्स हैं वो तभी तो चलेंगी। Much of this energy comes from hydro electric power. अब पानी से ही वो बिजली बनाई जाती है, जो ज़्यादातर बिजली यूज़ की जाती है, इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करते हैं जो इंडस्ट्रीज़, इनकी मशीन्स जो वर्क करती हैं, रन करती हैं, वो इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर ही तो करती हैं। वो जो इलेक्ट्रिसिटी आती है वो मेनली कहाँ से आती है, इन पानी से ही बन बनाई जाती है वो इलेक्ट्रिसिटी। तो वाटर यूसेज तो वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। Today <clears throat> in India hydro electric power contributes approximately 22% of the total electricity produced. कि हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर मतलब कि जो पानी से जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जा रही है वो इंडिया में पूरी जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम हो रही, प्रोड्यूस की जा रही है, उसका 22% वाटर से ही प्रोडक्शन हो रहा है। 22% बहुत ज़्यादा है। Moreover, multiplying urban centers with large and dense populations and urban lifestyles have not only added to water and energy requirements but have further aggravated the problem. अब ये सारे वही पॉइंट्स आगे जो मैंने आपको बिल्कुल स्टार्टिंग में बताए थे। पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हो रहा है, अर्बनाइजेशन हो रहा है, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है। पॉपुलेशन एक्सप्लोजन है तो उनकी डोमेस्टिक यूज़ के लिए भी ज़रूरत पड़ेगी, एग्रीकल्चर के लिए भी पड़ेगी। इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है तो जितनी ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ बढ़ेंगी उतना ज़्यादा उनको पानी की रिक्वायरमेंट रहेगी, और उसके बाद वो जो इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ करेंगे वो भी कहाँ से, हाइड्रो इलेक्ट्रिक से आता है, पानी से ही इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, तो वहाँ पे हो रहा है। और तीसरा अर्बनाइजेशन हो रही है, ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, अर्बनाइजेशन बढ़ रही है, लार्ज सेंटर्स बढ़ रहे हैं, तो उससे क्या हो रहा है, उससे भी वहाँ पे भी पानी की और इलेक्ट्रिसिटी की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। तो ये जो प्रॉब्लम्स हैं वाटर की, ये और भी ज़्यादा एग्रेवेट होती जा रही है, ग्रेव होती जा रही है।
If you look into the housing societies और colonies in the cities, you would find that most of these have their own ground water pumping devices to meet their water needs. मतलब जैसे सोसाइटी बन जाती है, कॉलोनीज बन जाती है जहाँ पे बहुत सारे हमें घर देखने को मिलते हैं, तो उनका अपना खुद अपनी ही एक सोसाइटी में अपना ग्राउंड वाटर पंप होता है, ठीक है, उनकी डिवाइसेज होते हैं ताकि कि वो अपनी खुद की नीड्स को फुलफिल कर पाएँ, कि मतलब उधर के एरिया में जितना भी पानी है वो अपनी ही नीड के लिए यूज़ कर पाए। तो ये चीज़ भी हो रही है। Not surprisingly we find that fragile water resources are being over exploited and have caused their depletion in several of these cities. कि अब क्योंकि पानी की ज़रूरत तो बहुत ज़्यादा है, तो ऐसी जगह जहाँ पानी इजीली मिल भी रहा है तो उनको ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, और ज़्यादा एक्सप्लॉइट हो रहा है तो उनका डिप्लीशन हमें ऑब्वियसली देखने को मिलेगा ही मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। So far we have focused on the quantitative aspects of water scarcity, important point. अब ये क्या थे, ये क्वांटिटेटिव एस्पेक्ट्स थे जिसमें हम डाल सकते हैं population explosion, urbanization and industrialization. Now let us consider another situation where water is sufficiently available to meet the needs of the people, but the area still suffers from water scarcity. अब ये तो थे क्वांटिटेटिव। अब हम उसके अलावा हम दूसरे सिचुएशन देखें कि जहाँ पे पानी, तो जो हमने बात की थी कि ऐसा भी हो सकता है कि किसी जगह पे पानी के रिसोर्सेज, वाटर रिसोर्सेज तो प्रॉपर तरीके से अवेलेबल हैं, काफ़ी अच्छे से हैं, लेकिन फिर भी पानी की कमी देखने को मिल रही है। तो हम अब उन सिचुएशंस की बात करेंगे कि जहाँ पे पानी की तो है, रिसोर्सेज, संसाधन है, जल संसाधन, लेकिन फिर भी कमी देखने को मिलती है हमें। This scarcity may be due to bad quality of water, कि पानी की जो क्वालिटी है वो ही बेकार है, पानी बेकार है, जो हमने मैंने आपको बताया था पोल्यूशन की वजह से हो सकता है कि जैसे इंडस्ट्री सेटअप होनी है तो उससे जो एफ्लुएंट्स निकल रहे हैं वो एफ्लुएंट्स से क्या हो रहा है, पोल्यूशन बढ़ रहा है पानी के अंदर, पानी गंदा हो रहा है, जो पीने लायक या यूज़ करने लायक नहीं बचता है। या फिर हम सीवरेज की बात करें कि जो डंप हैं वो वेस्ट मटेरियल है वो डंप कर दिया जाता है वाटर में, बहा दिया जाता है, तो उसकी वजह से भी हो सकता है। Lately this has been a growing concern that even if there is ample water to meet the needs of the people, much of it may be polluted by domestic and industrial waste, कि जो घरों से निकलने वाला कचरा है, ठीक है, जिसमें हमारा सीवरेज भी आ गया, वैसे वेस्ट मटेरियल भी आ गया जैसे प्लास्टिक्स वगैरह है, और इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स जो होते हैं, इंडस्ट्रियल वेस्ट वेस्ट हैं, chemicals, pesticides and fertilizers used in agriculture. Agriculture में जो यूज़ किए जाते हैं ना केमिकल पेस्टिसाइड्स और फर्टिलाइजर्स, वो भी क्या होते हैं, वॉश ऑफ होके वो भी तो रिवर्स में जो भी पास के जो भी वेल है, रिवर्स है, लेक्स हैं, ओशंस हैं, उन्हीं में तो जाके मिलते हैं, तो वो क्या हो रहा है, वो पल्यूट ही तो हो रहे हैं उससे, thus making it hazardous for human use. अब चाहे वो डोमेस्टिक हो वेस्ट, चाहे वो इंडस्ट्रियल हो और चाहे वो एग्रीकल्चर का हो, वो जाके जब मिलेगा वाटर रिसोर्सेज में तो वो क्या करेगा, उसको जहरीला ही तो बनाएगा, ठीक है। अब जब वो जहरीला बनाएगा तो उसका अगर कोई भी यूज़ करेगा, सिर्फ ह्यूमन ही नहीं, ह्यूमन के लिए भी वो जहरीला है, वो जहर फैलाएगा, बहुत ज़्यादा डेंजरस होगा, बहुत सारी बीमारियाँ पैदा करेगा। लेकिन एनिमल्स भी तो पियेंगे, उनके लिए भी बहुत ज़्यादा डेडली होगा वो। तीसरा, जो एक्वेटिक स्पीशीज़ हैं वो वहाँ पे सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, उनके लिए भी डेडली है, ठीक है। और उनको जो भी अगर किसी भी और चीज़ के लिए यूज़ किया जाएगा, जैसे अगर वो एग्रीकल्चर के लिए यूज़ किया जाएगा, क्रॉप्स ख़राब कर सकता है, वो प्लांट्स ख़राब कर सकता है। और अगर ख़राब नहीं करेगा तो उन क्रॉप्स को, उन वो, वो जो फूड ग्रेन्स को खाया जाएगा तो भी ह्यूमन बीइंग सफ़र करेगा। तो बहुत सारी चीज़ें हैं इससे रिलेटेड जो कि मतलब ये हैजार्डस होके जहरीला बन के ये बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करेगा, करता है, ठीक है। तो ये क्या है, ये क्वालिटेटिव मेजर है, ये क्वालिटेटिव हमें एस्पेक्ट देखने को मिलता है वाटर स्कार्सिटी का। You may have already realized that the need of the hour is to conserve and manage our water resources, to safeguard ourselves from health hazards, to ensure food security, continuation of our livelihoods and productive activities, and also to pre- prevent degradation of our natural ecosystems. तो अब तक हमने ये जो चीज़ें पढ़ी, इससे तो हमें ये चीज़ पता चल गई अब कि अब ये हाई टाइम है, अब हमें वाटर को कंजर्व करने की ज़रूरत है, हमें पानी का संरक्षण करने की ज़रूरत है, उसको हमें बचाना है, ठीक है, ताकि ये जो हम जहरीला मतलब हैजार्डस की हमारी लाइफ पे बनाई है बात, हम उसको ख़त्म कर सके कि हेल्थ हैजार्ड्स ना हो, हमारी फूड सिक्योरिटी ना जाए कि पानी कम हो तो एग्रीकल्चर के लिए पानी नहीं बचेगा, क्रॉप्स ग्रो नहीं कर हो पाएंगे, फूड ग्रेन्स नहीं मिल पाएंगे, फूड सिक्योरिटी रहे, हमारी लाइफ अच्छे से प्रॉपर तरीके से चलती रहे, ठीक है, और हमारा जो नेचुरल इकोसिस्टम है वो भी डिग्रेड ना हो, हम उससे भी बचा सकें, अपने एनवायरनमेंट को भी बचा सकें, ठीक है। So over exploitation and mismanagement of water resources will impoverish this resource and cause ecological crisis that may have profound impact on our lives. तो अगर हम इसी तरीके से ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन करेंगे, इतना ज़्यादा एक्सेसिव यूज़ करेंगे, प्रॉपर तरीके से उसको मैनेज नहीं करेंगे वाटर रिसोर्सेज को, तो अब ये जो रिसोर्स है वाटर क्या होगा, ज़्यादा यूज़ हो रहा है, एक्सप्लॉयटेशन होगा, तो ये इकोलॉजिकल क्राइसिस हो जाएगी, और क्राइसिस होगी तो हमारी लाइफ्स भी क्या होंगी, ख़तरे में आ जाएगी, हमारी लाइफ सर्वाइवल इम्पॉसिबल होता चला जाएगा, ठीक है। तो अब ये जो हमने पढ़ा वाटर स्कार्सिटी, इसमें इसको किस तरीके से करना है, वाटर स्कार्सिटी के रीजंस क्या हैं, क्वांटिटेटिव एस्पेक्ट्स और क्वालिटेटिव एस्पेक्ट्स, ठीक है। क्वांटिटेटिव में हम अर्बनाइजेशन, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, इंडस्ट्रियलाइजेशन डाल देंगे, और क्वालिटेटिव में हम क्या डाल देंगे, bad bad quality of water. Bad quality of water में भी हम फर्दर डिवाइड करके डाल देंगे कि डोमेस्टिक वेस्ट है, इंडस्ट्रियल वेस्ट है, एग्रीकल्चरल वेस्ट है, कि केमिकल पेस्टिसाइड्स एंड फर्टिलाइजर्स, ठीक। और उसके सोल्यूशन में हमें बस इसी का उल्टा डालना है जो हमने क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव एस्पेक्ट्स डाले हैं, जैसे कि किस तरीके से हम कर सकते हैं कि क्रॉप्स है एग्रीकल्चर में क्योंकि सबसे ज़्यादा जा रहा है तो हम drop drought resistant crops grow करें, ठीक है, non sorry dry farming techniques को हम लेकर आएँ, ठीक है। इंडस्ट्रियलाइजेशन में हम वाटर को इतना ज़्यादा रखें कि भाई ज़्यादा हम यूज़ ना करें, उसको बचा के रख सकें, तो वो सब चीज़ें हम डाल सकते हैं। और हम ऐसी ट्रीटमेंट की करें कि जो सीवरेज ट्रीटमेंट, वेस्ट ट्रीट ट्रीटमेंट करके उसका प्रॉपर तरीके से हम तभी डालें, वेस्ट को हम वैसे डिस्पोज ऑफ करें, वाटर्स में ना जाएं, केमिकल फर्टिलाइजर्स पेस्टिसाइड्स को यूज़ करे बिना हम क्या कर सकते हैं, ऑर्गेनिक फार्मिंग करें। तो हम ये उसके क्या है कंजर्वेशन के मेथड्स हैं, ठीक है। Now moving on to the next topic, multipurpose river projects and integrated water resources management. ठीक है, अब मल्टीपर्पज़ जो कि जिनके काफ़ी सारे उद्देश्य होते हैं, काफ़ी सारे काम वो कर देते हैं रिवर प्रोजेक्ट्स ऐसे, और इंटीग्रेटेड वाटर रिसोर्सेज मैनेजमेंट के हम किस तरीके से उन वाटर रिसोर्सेज को मैनेज कर सकते हैं फिर उनसे। But how do we conserve and manage water, अब ये तो मैंने आपको थोड़ा सा क्रक्स में बताया, अब यहाँ पे डीप में मतलब डिटेल में पता चल जाएगा कि अब ये हमने प्रॉब्लम्स तो देख ली, रीजंस देख लिए किस वजह से हमें वाटर स्कार्सिटी देखने को मिल रही है, लेकिन अब इसको संरक्षण इसका किस तरीके से किया जाए, इसका बचाव किस तरीके से किया जाए। Archaeological and historical records show that from ancient times we have been constructing sophisticated hydrologic structures like dams built of stone rubble, reservoirs और lakes, embankments and canals for irrigation. ठीक है, अब अगर हम जो अपने पुराने रिकॉर्ड्स को देखते हैं, पुरा पुरातात्विक या ऐतिहासिक जो भी हमारे रिकॉर्ड्स हैं, अगर हम उनको देखते हैं तो हमें क्या चीज़ें पता चलती हैं कि इस पे काम किया जा रहा है कि हम ऐसे स्ट्रक्चर्स क्रिएट करें, एडवांसमेंट लेके हम ऐसे कंस्ट्रक्शन करें ऐसे स्ट्रक्चर्स की, जैसे कि डैम्स, ठीक है, या रिजर्वायर्स, लेक्स बनाए पानी के यूसेज के लिए, ताकि हम पानी को यूज़ कर सकें अपनी एक्टिविटीज़ के लिए, एम्बैंकमेंट्स बनाए, कैनाल्स बनाए इरिगेशन के लिए, ठीक है। तो ये हम अपने हिस्टोरिकल रिकॉर्ड से, आर्कियोलॉजिकल रिकॉर्ड से हमें ये चीज़ पता है, हमें हमने ये चीज़ पढ़ी है। Not surprisingly we have continued this tradition in modern India by building dams in most of our river basins. अब इसी को हमने कंटिन्यू भी किया है आज के टाइम पे भी, Modern इंडिया में भी, कि हम डैम्स बिल्ड करते हैं, आज भी करते हैं, हम नदियों पे बांध बनाते हैं, डैम्स बनाते हैं हम। So what are dams and how do they help us in conserving and managing water? Important point है, ऐसे के ऐसे क्वेश्चन उठा के भी पूछा जा सकता है मेंस में, ठीक है।
So dams were traditionally built to impound rivers and rain water that could be used later to irrigate agricultural product fields. अब बांध जो पुराने टाइम पे जो बनाए जाते थे वो किस लिए बनाए जाते थे कि जो नदियाँ हैं या फिर जो रेन वाटर है हम उसको कैप्चर कर सकें, उसको हम रख सकें, ताकि बाद में चल के जो एग्रीकल्चर फील्ड्स है, जब बारिश नहीं आती, जैसे हम जिसको ड्राई सीजन की बात करते हैं, तो उस टाइम हम ग्राउंड वाटर से निकालने की बजाय हम इन बांध से पानी यूज़ करके हम इरिगेट कर सकें अपनी एग्रीकल्चर फील्ड्स को। Today dams are built not just for irrigation. अब पहले तो क्या था, सिर्फ इरिगेशन के लिए यूज़ किया जाता था कि भाई जब पानी, जब बारिश नहीं आ रही है, ड्राई सीजन है, तो ग्राउंड वाटर से एक्सट्रैक्ट, ग्राउंड वाटर एक्सट्रैक्ट ना करना पड़े, ज़मीन से ना निकालना पड़े, ठीक है। लेकिन आज क्या हो रहा है, आज डैम्स जो बनाए जा रहे हैं वो सिर्फ इरिगेशन पर्पजेज़ के लिए नहीं बनाए जा रहे, बल्कि जो जैसे हमने बात की कि इंडस्ट्रीज़ बढ़ रही हैं तो पानी का यूज़ तो वो कर ही रही हैं, उसके साथ साथ वो इलेक्ट्रिसिटी का भी तो यूज़ करती है, एनर्जी का, तो वो भी कहाँ से आ रही है, वो भी उनकी हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर यूज़ करते हैं वो, कि जो पानी से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है। तो आज जो डैम्स बन रहे हैं वो सिर्फ इरिगेशन के लिए नहीं बल्कि इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए भी यूज़ किए जाते हैं। Not today dams are built not just for irrigation and for electricity, sorry but for electricity generation, ठीक है, uh, बिजली बनाने के लिए, water supply for domestic and industrial uses, कि पानी को जो uh, घरों के लिए, जैसे हम डोमेस्टिक और इंडस्ट्रियल यूजेस के लिए चाहिए होता है पानी, हम ग्राउंड वाटर एक्सट्रैक्ट करते हैं, तो उसके लिए भी ये डैम से पानी प्रोवाइड किया जाता है। फ्लड कंट्रोल करने के लिए भी, ठीक है, जहाँ पे बाढ़ आ जाती है वहाँ पे भी, recreation, inland navigation and fish breeding के लिए, मतलब काफ़ी सारे पर्पजेज़ के लिए आज के टाइम पे डैम्स को यूज़ किया जाता है। Hence dams are now referred to as multi-purpose projects where the many uses of the impounded water are integrated with one another. इसीलिए आज के टाइम पे इन डैम्स को क्या बोला जाता है, मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट्स, क्योंकि इनको काफ़ी सारी चीज़ों में यूज़ किया जाता है और ये जो पानी है इसको काफ़ी सारी चीज़ों में यूज़ किया जाता है। For example, in the Sutlej Beas river basin, the Bhakra Nangal project water is used being used both for hydel electric production and irrigation. अब जो सतलज रियाज सतलज ब्यास रिवर बेसिन है, वहाँ पे भाखड़ा नंबर नंगल डैम बनाया है, वो किस चीज़ किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है, इरिगेशन के लिए भी और इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए भी। Similarly the Hirakud project in the Mahanadi basin integrates conservation of water with flood control. अब महानदी बेसिन पे जो हीराकुड डैम बनाया गया है, हीराकुड प्रोजेक्ट है, वो क्या करता है कि पानी का संरक्षण किस तरीके से करता है वो, कि जो फ्लड है, जब बाढ़ आती है वो बाढ़ के पानी को इकट्ठा कर लेता है, ताकि वहाँ पे जो बाढ़ है उसको भी कंट्रोल किया जा सके और वो जो सरप्लस वाटर है उसको फिर बाकी चीज़ों में यूज़ किया जा सके। तो पानी के संरक्षण का काम करता है वो।
Now, multipurpose projects launched after independence with their integrated water resources management approach were thought of as the vehicle that would lead the nation to development and progress, overcoming the handicap of its colonial past. अभी जो मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट्स लाए गए, मतलब कि जो ये डैम्स हैं ये अब काफ़ी चीज़ों के लिए यूज़ किए गए, तो इनको क्या रखा गया कि भाई ये डेवलपमेंट करेंगे, विकास करने में हमारे कंट्री की, हमारे नेशन का विकास में, प्रोग्रेस में मदद करेंगे। Jawaharlal Nehru proudly proclaimed the dams as the temples of modern India. Important point है, जवाहरलाल नेहरू ने क्या बोला इन डैम्स को? टेम्पल्स, मंदिर बोला, हमारे Modern इंडिया का मंदिर है क्योंकि ये हमें काफ़ी चीज़ों में मदद कर रहे हैं। The reason being that it would integrate development of agriculture and the village economy with rapid industrialization and growth of the urban economy. ये इन्होंने क्यों कहा? क्योंकि ये एग्रीकल्चर का भी डेवलप करें, डेवलपमेंट करेंगे, क्योंकि इरिगेशन प्रोवाइड करेंगे। दूसरा, ये विलेज की इकोनॉमी को मदद करेंगे, क्यों? क्योंकि जो रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रही है उसमें जो पानी की ज़रूरत पड़ती है वो वाटर नीड्स को भी फुलफिल कर पाएंगे, और जो अर्बन इकोनॉमी है वो ग्रो करती जा रही है, लार्ज सेंटर्स है, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन है, उसको, उसकी भी वाटर नीड्स को मीट करने में ये मदद करेंगे। इसीलिए इनको क्या गया, क्या कहा गया, आधुनिक भारत का मंदिर। In recent years, multipurpose projects and large dams have come under great scrutiny and opposition for a variety of reasons. अब ये इतने अच्छे तो हैं, लेकिन अभी कुछ सालों में इसके लिए काफ़ी हमें ऑपोजिशन देखने को मिली है कि ये नहीं बनाए जाने चाहिए। अब उसका रीज़न क्या है? Regulating and damming of rivers affect the natural flow, closing, causing poor sediment flow and excessive sedimentation at the bottom of the reservoir, resulting in rockier stream beds and poor habitats for the river's aquatic life. अब क्या हो रहा है, डैम्स बेसिकली है क्या कि पानी का जो, जो जैसे रिवर में जो बनाया जा रहा है, पानी को रेगुलेट करना, उसके फ्लो को रेगुलेट करने के लिए है, तो उसका फ्लो जो है वो डाइवर्ट हो जाता है, उसको रेगुलेट किया जाता है। तो उससे क्या हो रहा है, जो नेचुरल फ्लो है उसका वो अफेक्ट हो रहा है। तो क्या है कि जो सेडिमेंट्स हैं वो इकट्ठे होते चले, चले जा रहे हैं, ज़्यादा हमें सेडिमेंटेशन देखने को मिल रही है। और जो एक्वेटिक लाइफ है, मतलब कि जो हमें स्पीशीज़ देखने को मिलती है, जो पानी में रहती हैं, रिवर में रहती हैं, वो स्पीशीज़ भी अफेक्ट हो रही हैं उससे, क्योंकि उनका जो नेचुरल फ्लो है वो अफेक्ट हो रहा है उससे। Dams also, uh, also fragment rivers, making it difficult for aquatic fauna to migrate, especially for spawning. अब वो जो नदियां हैं उनको भी तोड़ देती हैं, क्योंकि वो बीच में बांध बना दिया तो वो क्या कर दिया, नदियों में, नदियों को, अ, क्या कर दिया, अलग-अलग कर दिया। अब वो अलग करने की वजह से जो एक्वेटिक, अ, फौना है, मतलब कि जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं, वो अब स्पॉन करने के लिए या ब्रीड करने के लिए वो क्या कर, अ, क्या नहीं कर पाती, वो माइग्रेट नहीं कर पाती, क्योंकि उनका रास्ता रुक जाता है।
The reservoirs that are created on the flood plains also submerge the existing vegetation and soil, leading to its decomposition over a period of time. अब जो ये रिजर्वायर्स बनते हैं, बनाए जाते हैं उन फ्लड प्लेन्स पे, अब वो क्या करते हैं, उनके अंदर जो ये रिजर्वायर बन रहे हैं उनके अंदर हमें काफ़ी सारी जो वेजिटेशन है वो भी उसमें फ्लड प्लेन्स में ही, अ, धंस जाती है। अब वो उसी के अंदर सबमर्ज हो गई तो वो जो सॉइल है वो भी काफ़ी टाइम तक क्योंकि, अ, पड़ी रहती है, सेडिमेंटेशन ज़्यादा होता है तो वो डिकम्पोज होने लग जाती है, ठीक है, मतलब कि उसके न्यूट्रिएंट्स इतने नहीं रहते। The multipurpose projects and large dams have also be have also been the cause of many new environmental movements like the Narmada Bachao Andolan and the Tehri Dam Andolan. कि काफ़ी सारे मु-, अ, हमें एनवायरमेंटल मूवमेंट्स भी देखने को मिलते हैं क्योंकि डैम बन रहा है तो उससे काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। Resistance to these projects has primarily been due to the large scale displacement of local communities. क्योंकि अब यहाँ पे अगर बांध बनाया जा रहा है तो यहाँ पे जो लोकल कम्युनिटीज़ हैं उनको वहाँ से हटाना पड़ता है कि वहाँ पे अगर वो रहेंगे तो वहाँ पे प्रॉब्लम आ सकती है, उनकी लाइफ डेंजर में जा सकती है। क्योंकि अगर मान लो बांध टूट गया वो इन केस या कुछ भी प्रॉब्लम आ गई तो भाई वो तो सा-, सब कुछ बह जाएगा, सब कुछ, अ, नष्ट हो जाएगा। तो इसीलिए उनको वहाँ से डिस्प्लेस करना पड़ता है क्योंकि और भी काफ़ी चीज़ें होती हैं। Local people often have to give up their land, livelihood and the, their meager access and control over resources for the greater good of the nation. अब उसके लिए उनको क्या करना पड़ता है, उनको अपनी ज़मीन देनी पड़ती है, ठीक है। वहाँ पे जो उनका एक तरीके से उनका घर है भाई वो ही छिन गया, वो रह रहे हैं, उनके सब कुछ ही तो उनका ख़राब हो गया, तो उसकी, उसकी वजह से भी प्रोटेस्ट होता है। So if the local people are not benefiting from such projects then who is benefited. तो अगर वो लोकल पीपल ही बेनिफिट नहीं कर रहे भाई, नॉर्मल तरीके से तो जो रिच पीपल है, जो हायर क्लास है, वो तो वैसे भी बेनिफिट, अ, ले ही लेते हैं ना, एक्वायर कर ही लेते हैं, डैम नहीं भी बनेंगे तो। लेकिन अब ये बनाए जा रहे तो ये तो लोकल पीपल के लिए तो था। जवाहरलाल नेहरू जी ने भी क्या कहा था कि जो विलेज इकोनॉमी है उसको बूस्ट देगा, ठीक है, ज़्यादा इंडस्ट्रियलाइजेशन होगी, उनकी, अ, जो लाइवलीहुड है वो अच्छी होगी, एग्रीकल्चर अच्छा होगा तो फार्मर्स की लाइफ अच्छी होगी। लेकिन ये क्या कर रहा है, उन लोकल पीपल का ही, ही घर ले रहा है, तो कैसे बेनिफिट कर रहा है? नहीं कर रहा। उन्हीं को बेनिफिट नहीं कर रहा तो किसको करेगा? किसी को भी नहीं कर सकता इतना तो, क्योंकि मेन बेनिफिट तो उन्हीं को देना है। Perhaps the land owners and large farmers, industrialist and few urban centres, कि जो बड़े बड़े हैं, बड़े फार्मर्स हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, उन्हीं को, अ, बेनिफिट जा रहा है। Now take the case of the landless in a village, does he really gain from such a project? अब एक पर्सन जिसके पास अब ज़मीन ही नहीं है, क्या उसको इससे बेनिफिट मिलेगा? नहीं मिलेगा।
Irrigation has also changed the cropping pattern of many regions with farmers shifting to water intensive and commercial crops. अब क्योंकि उनको पानी मिल रहा है तो काफ़ी फार्मर्स ने शिफ्ट कर लिया, वाटर इंटेंसिव की पानी तो मिल ही रहा है तो पानी ऐसी क्रॉप्स जिसमें पानी की ज़रूरत होती है और कमर्शियल क्रॉप्स होती हैं, मतलब फूड ग्रेन्स उन्होंने कमर्शियल क्रॉप्स पे शिफ्ट कर लिया। This has great ecological consequences like salinization of the soil. अब इससे क्या हो रहा है कि सॉइल की सेलिनिटी बढ़ रही है, नमक मतलब खारी हो रही है, तो वो, अ, हमें कॉज देखने को मिल रहा है। At the same time it has transformed the social landscape, that is increasing the social gap between the richer landowners and the landless poor. अब इससे वही रिच एंड पुअर का डिवाइड बढ़ गया, हैव्स एंड हैव नॉट्स का वो डिवाइड काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया, क्योंकि क्या हो रहा है, the dams did create conflicts between people wanting different uses and benefits from the same water resources. अब इससे हमें काफ़ी लड़ाइयाँ, कॉन्फ्लिक्ट्स भी देखने को मिले हैं, और अगर कॉन्फ्लिक्ट होगा तो कौन जीतेगा, जिसके पास ज़्यादा पावर है। In Gujarat, the Sabarmati Basin farmers were agitated and almost caused a riot over the higher priority given to water supply in urban areas, particularly during droughts. कि जो इस, जिसके पास हायर पावर है उन वही जीतेंगे, तो कॉन्फ्लिक्ट में क्या हो रहा है, अब यहाँ पे हमें गुजरात में, अ, हमें फार्मर का प्रोटेस्ट देखने को मिला। क्यों? क्योंकि जो अर्बन एरियाज है वहाँ पे वाटर सप्लाई ज़्यादा हो रही है और इनको वाटर सप्लाई नहीं मिल रही, यहाँ पे इन सूखा पड़ रहा है, इनको प्रॉब्लम हो रही है, इस वजह से वो कॉन्फ्लिक्ट हुआ, उन्होंने रायट भी, अ, मतलब किया उन्होंने, ठीक है, दंगे करने शुरू कर दिए। Interstate water disputes are also becoming common with regard to sharing the costs and benefits of the multipurpose project. अभी जो इंटरस्टेट वाटर डिस्प्यूट है कि भाई एक नदी है जो वो एक दो स्टेट में से दा-, जा रही है, तो वो भी डिस्प्यूट्स हैं, और वो तो अब कॉमन ही होते जा रहे हैं कि अभी जो मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट है तो उसका किसको बेनिफिट मिलेगा, किसको उसका नुकसान कर, अ, उठाना पड़ेगा, तो वो चीज़ें भी उससे भी डिस्प्यूट बढ़ते जा रहे हैं इन मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट्स की वजह से। Most of the objections to the projects arose due to their failure to achieve the purposes for which they were built. अब सबसे ज़्यादा ऑब्जेक्शन तो तब हुई कि भाई जिस काम के लिए बनाए गए हैं वही काम ये, अ, पूरा अच्छे से फुलफिल नहीं कर पा रहे, तो, तो ऑब्वियस सी बात है कि हम इतनी परेशानी भी उठा रहे हैं और वो काम भी नहीं हो पा रहा प्रॉपर तरीके से दे पा रहे ये। Ironically, the dams that were constructed to control floods have triggered floods due to sedimentation in the reservoir. अब इनको बनाया क्यों गया था कि भाई फ्लड को कंट्रोल कर लेंगे, कि जो बाढ़ आएगी तो उसके पानी को ये इकट्ठा कर लेंगे, लेकिन एक्चुअल में क्या हुआ, क्योंकि वाटर का फ्लो जो है नेचुरल फ्लो अफेक्ट हुआ तो सेडिमेंटेशन, अ, हुआ, जो सेडिमेंट्स हैं मतलब वो इकट्ठे होते चले गए, तो उससे क्या हुआ कि फ्लड्स और ज़्यादा ट्रिगर हो गए, मतलब ज़्यादा फ्लड्स हुए। Moreover, the big dams have mostly been unsuccessful in co-, controlling floods at the time of excessive rainfall. कि जब बहुत ज़्यादा रे-, बारिश आ जाती है तो ये जो डैम है ये फ्लड को कंट्रोल भी नहीं कर पाते, ये बांध ही टूट जाते हैं। You may have seen on read how the release of water from dams during heavy water aggravate the flood situation in Maharashtra and Gujarat in 2006. दो हज़ार से, सॉरी, दो हज़ार छः में हमें ये महाराष्ट्र गुजरात में भी देखने को मिला था कि जो बांध है उसके ऊपर से ही पानी आ गया, क्योंकि बांध रोक ही नहीं पाया, कंट्रोल ही नहीं कर पाया। The floods have not only devastated life and property but also caused extensive soil erosion. भाई लोगों की जान गई, प्रॉपर्टी गई, वो तो है ही, लेकिन जो सॉइल था वो भी ख़राब हुई क्योंकि सॉइल इरोजन हमें देखने को मिला काफ़ी ज़्यादा भारी मात्रा में। Sedimentation also meant that the flood plains were deprived of silt, a natural fertilizer, further adding on the problem of land degradation. अब सेडिमेंटेशन हो रहा है तो उससे क्या हो रहा है कि उस पर उससे सिल्ट नहीं आ रहा, मतलब कि एक नेचुरल फर्टिलाइज़र जो है वो उस पर नहीं आ पा रहा है, तो इसकी वजह से वो लैंड डिग्रेडेशन की प्रॉब्लम और भी ज़्यादा बढ़ रही है फिर इससे। It was also observed that the multipurpose projects induced earthquakes causing waterborne diseases and pest and pollution resulting from excessive use of water. अब क्योंकि ये पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं, इकट्ठा भी कर रहे हैं, तो इससे क्या हो रहा है कि क्योंकि बड़े हैं काफ़ी तो उससे अर्थक्वेक्स भी आ रहे हैं और वाटर बॉर्न डिजीजेस भी हो रही है, पेस्ट वगैरह या पोल्यूशन हमें उससे आ रहा है क्योंकि वाटर यूज़ भी काफ़ी ज़्यादा उसमें से किया जा रहा है, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा वाटर बॉर्न डिजीज़ हमें उसकी वजह से देखने को मिल रही है। तो बेशक से डैम्स अच्छे थे, एक अच्छे पर्पज़ के लिए ही बनाए गए थे मल्टीपर्पज़, बट अल्टीमेटली क्या हुआ, ये अच्छे कुछ हद तक हैं भी, बट स्टिल काफ़ी ज़्यादा हमें ऑब्जेक्शंस देखने को मिलते हैं क्योंकि इनके डिसएडवांटेजेस की वजह से या जो प्रॉब्लम्स हैं जो फेस की जा रही हैं उसकी वजह से। ठीक है, तो ये था हमारा मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट्स का टॉपिक। अब ये जो टॉपिक है, जो डैम्स वाला है, ये एज इट इज़ क्वेश्चन पूछा जा सकता है और आपको इसमें इतने सारे पॉइंट्स मिल गए कि आप इसमें डाल सकते हैं। इंट्रोडक्शन, प्रॉस डाल सकते हैं, कॉन्स डाल सकते हैं, कंक्लूजन डाल सकते हैं या वे फॉरवर्ड डाल सकते हैं। ठीक है, पूरा एक क्वेश्चन बहुत ईजीली फ्रेम हो जाएगा इसमें से, राइट। तो बहुत ईजी चैप्टर है, कुछ नहीं है, रीड कर लीजिएगा। फिर भी कोई डाउट आता है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आगे का हम नेक्स्ट जो टॉपिक्स हैं हमारे, थोड़ा सा चैप्टर, छोटा सा ही चैप्टर है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। So till then, thank you so much, have a great day ahead, जय हिंद।